लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। कोरोना वायरस का कहर इस कदर बढ़ता जा रहा है कि सरकार की मुसीबतें कम होने के बजाय बढ़ती जा रही हैं। हालांकि सरकार इस पर काबू पाने के लिए देश भर में लॉकडाउन का सहारा ले रही है। हाल ही में केंद्र सरकार ने लॉकडाउन के चलते देश के विभिन्न भागों में फंसे प्रवासी मजदूरों, छात्रों व पर्यटकों आदि को उनके घर पहुंचाने के लिए बसों द्वारा आवाजाही की घोषणा की थी। लेकिन इसी बीच कई राज्यों की सरकारों ने केंद्र सरकार से अपील की थी कि दूरी के राज्यों में जाने के लिए स्पेशल ट्रेनों का संचालन करें। ऐसे में राज्यों की ये अपील केंद्र सरकार ने स्वीकार कर ली है और इसी बीच लॉकडाउन में फंसे लोगों को ट्रेनों के जरिए उनके गृह राज्य तक पहुंचाए जाने की अनुमति मोदी सरकार ने दे दी है। इसी के साथ गृह मंत्रालय ने आपदा प्रबंधन अधिनियम में दो दिन में दूसरी बार संशोधन करते हुए दूसरे राज्यों में रहने वाले मजदूरों, विद्यार्थियों को राहत प्रदान की है। साथ ही नए संशोधित घोषणा पत्र में रेल मंत्रालय एक नोडल अफसर तैनात करेगी, जो राज्य सरकारों के साथ मिलकर इस दिशा में काम करेगा कि कैसे अलग-अलग राज्यों में फंसे प्रवासी मजदूरों को घर पहुंचाया जा सके। इसके अलावा लॉकडाउन में जारी की गई नई गाइडलाइन का पूरा ध्यान रखा जाएगा, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क आदि का प्रमुख रूप है। बता दें कि गुरुवार को ही बिहार, तेलंगाना और पंजाब ने केंद्र सरकार से फंसे लोगों को उनके घरों तक पहुंचाने के लिए विशेष ट्रेन चलवाने की मांग की थी। इसी के साथ केंद्र सरकार से हरी झंडी मिलने के बाद देश के अलग-अलग राज्यों में फंसे मजदूरों, छात्रों और अन्य लोगों को वापस लाने की प्रक्रिया राज्य सरकारों ने शुरू कर दी है।